अस्सलाम वालेकुम and welcome back to another video. कैसे हैं आप सब? होपफुली सब ठीक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी हूँ फ़ाइन और मज़े में। तो जी आज माशाल्लाह से मैं बनाने जा रही हूँ बिरयानी। बड़े ही ऑथेंटिक स्टाइल में बना के दिखाऊंगी आपको, जो कि बहुत आसानी से बन जाती है। और इस रेसिपी को मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ बिल्कुल ऑथेंटिक स्टाइल में। रेसिपी वीडियो अच्छी लगे तो थम्स अप ज़रूर दीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। तो चलिए जी बनाना स्टार्ट करते हैं इस रेसिपी को। बहुत ही मज़े की होममेड मसालों से तैयार करदा बिरयानी। तो जी बिरयानी बनाने के लिए मैंने वन के जी चिकन ले लिया है, उसमें होममेड मसालों का हाफ़ कप ऐड कर दिया है और उसमें एक कप योगर्ट का ऐड करके उसको मैंने मैरिनेट करके रख दिया है। राइस भी मैंने वॉश करके सोक कर दिए हैं और यहाँ पे मैंने ले लिया एक पतीला और उसमें डाल दिया है मैंने एक कप ऑयल का, छोटा कप जो होता है वो, और उसमें मैंने डाल दिया एक बड़े साइज़ का अनियन। इसको हम सौते करेंगे, तब तक सौते करेंगे जब तक इसका स्लाइटली सा कलर नहीं आ जाता। तो जी ये रोज़े के बाद मैं बना रही हूँ, अफ्तारी के बाद मैं बना रही हूँ, इसलिए तो यहाँ पे मैं आइसक्रीम भी खा रही थी तो इसका कलर आना शुरू हो गया है माशाल्लाह से। तो अब इसमें से थोड़े से प्याज जो है वो मैं निकाल लूँगी, तो इसमें डाल दूँगी मैरिनेट किया हुआ चिकन और इसको मज़ीद कुक करूँगी। इसको अच्छे तरीके से कुक करते जाना है, स्टीम देते जाना है, पाँच मिनट तक इसको पकने देना है और फिर देखते हैं कि इसका कलर कैसा आया है चिकन का। जब तक इसका कलर वाइट नहीं हो जाता है, लाइट ब्राउन नहीं हो जाता, तो हमने इसको कुक करते रहना है। अब इस स्टेज पे आके इसमें हम डाल देंगे लेमन जूस, अदरक लहसुन का पेस्ट और दो बड़े साइज़ के कटे हुए टमाटर, पील किए हुए टमाटर डालने हैं आपने। और फिर होममेड Biryani Masala डाल दिया मैंने जो हाफ़ कप रखा था। और फिर इसमें जी चार पाँच अदद जो है गोल कटी सब्ज़ मिर्चें डाल दी हैं और इसको फिर हमने स्टीम दे देनी है और फिर हमने इसको पकने देना है, ताकि जो हमने फ्रेश स्पाइसेस ऐड किए हैं वो इसमें डिज़ोल्व हो जाएं और चिकन का जो है टेस्ट डेवलप हो जाए। तो यहाँ पे माशाल्लाह से हमारा कौरमा तैयार हो गया। नेक्स्ट स्टेप में आ जाते हैं। नेक्स्ट स्टेप में हमने ले लिया है एक बड़े साइज़ का वॉक, उसमें हमने डाल दिया जी पानी हस्बे ज़रूरत, क्योंकि मैं बना रही हूँ बिरयानी टू एंड हाफ ग्लास, तो इसमें जाएंगे जी पानी के जो ग्लास जाएंगे वो उससे दुगना मतलब जाएंगे, दुगने से भी ज़्यादा ही जाएंगे। तो यहाँ पे मैंने उसमें डाल दिया जी सॉल्ट हस्बे ज़रूरत और उसमें डाल दिया पुदीने के पत्ते जो मैंने सुखा के रखे हुए थे, तो आप चाहें तो आप फ्रेश भी डाल सकते हैं। तो इसमें अब बॉयल आने पे हम डाल देंगे जी चावल। तो अब इसको लगा देंगे हम स्टीम। तो पाँच मिनट बाद इसमें बॉयल आना शुरू हो जाएंगे और हम इसका लिड रिमूव कर देंगे। तो यहाँ पे ये देखें जी बॉयल आना शुरू हो गया है और इसके ऊपर फोम फोम सा भी आने लग गया है, तो इसका मतलब है कि हम ये फोम रिमूव कर देंगे।
और साथ ही जो मिंट लीव्स हैं वो भी मैं रिमूव कर दूँगी, क्योंकि ये फ्रेश मिंट लीव्स नहीं है जो मैं इसमें रहने दूँ, ये मैंने ड्राई मिंट लीव्स ऐड किए थे क्योंकि मेरे पास फ्रेश उस वक्त अवेलेबल नहीं थे। तो यहाँ पे जी मैं इनको रिमूव कर दूँगी अच्छे तरीके से और फिर इसमें मज़ीद बॉयल आने दूँगी। और जब एक कनी चावल रह जाएंगे तो फिर इनको मैं स्टेन कर लूँगी। तो यहाँ पे मेरा कौरमा जो था मैंने थोड़ा सा मतलब हाफ़ कुक कुक रख दिया था, तो यहाँ पे अब इसको मज़ीद साथ गर्मा गर्म कुक करती जाऊँगी ताकि जो बॉयल की राइस हैं वो भी गर्म रहें और कौरमा भी हमारा गरम गरम हो, तो फिर जो दम है ना वो बहुत मज़े का लगता है। तो यहाँ पे कौरमा भी हमारा जो है माशाल्लाह से पक गया है और इस स्टेज पे आके हम एक आयरन पीस लेंगे, प्री हीट उसको कर लेंगे, उसके ऊपर वही वाली वॉक यूज़ करूँगी। साथ ही मैंने जी दम का जो सामान था वो भी तैयार कर लिया था, चीज़ें जो भी थी, लेमन थे उसमें, कटे हुए टमाटर थे, अदरक सॉरी पुदीना और धनिया था, साथ में वो थे अनियन थे जो मैंने थोड़े से निकाल लिए। तो अब मैं इसमें एक लेयर लगा दूंगी जी राइस की और दूसरी मैं लगा दूंगी कौरमा की, चिकन कौरमा की। तो यहाँ पे ऐसे ही लेयर्स में हम इसकी लेयर्स लगा देंगे और इसके ऊपर फिर लगा देंगे जी केवड़ा छिड़क देंगे थोड़ा सा और थोड़ा सा हम फूड कलर जो है ना मैं लाइट कलर का यूज़ करती हूँ वो इसके ऊपर ऐड कर देंगे और स्प्रिंग वो सॉरी अनियन जो है वो ऐड कर देंगे, कटे हुए टमाटर ऐड कर देंगे, लेमन ऐड कर देंगे और ऊपर धनिया पुदीना छिड़क देंगे। तो फिर इसको हम लगा देंगे दम। तकरीबन हम आठ मिनट के लिए इसको दम लगाएंगे क्योंकि हमारी सारी चीज़ें जो थी वो गरम गरम है, तो इसलिए दम बहुत मज़े का आएगा। तो यहाँ पे तकरीबन हमारा जो दम है वो लग चुका है। तो अब हम आ जाते हैं नेक्स्ट बनाएंगे हम सैलड, जिसके लिए मैंने सारी चीज़ें कोकम्बर, चुकंदर, गाजर, अनियन और सारी चीज़ें जो थी ना मैंने काट के रखी हुई थी, क्यूब्स में कटी हुई थी, बारीक कचूमर बनाने लगी तो इसमें मैंने ऐड कर दिया लेमन जूस, ब्लैक पेपर और साथ में सॉल्ट। तो ये मेरा सैलड हो गया तैयार। अब आ गई है हमारी रायते की बारी, तो रायता भी हम तैयार कर लेते हैं। इसमें मैंने जो पुदीना और धनिया है उसकी चटनी ऐड की है, साथ ग्रीन चिली भी है इसके अंदर। तो इसके ऊपर थोड़ा सा मैं डाल दूँगी गरम मसाला, साथ में ब्लैक पेपर भी यूज़ कर लूँगी और इसके अंदर कटा हुआ प्याज बारीक और टमाटर ऐड कर दूँगी। तो ये रायता बन के तैयार हो गया है। तो अब देख लेते हैं कि हमारी बिरयानी को कितना टाइम रह गया है। तो ये सर्विंग के लिए मैंने इस तरह इसको साइड पे कर दिया है। तो अब माशाल्लाह से बिरयानी भी हमारी तैयार हो गई है, बड़ी ही खिली खिली सी बिरयानी बनी है माशाल्लाह से, आप देख सकते हैं। अब हम इसको डिश आउट कर लेते हैं और रोज़ा तो अफ्तार हो गया हुआ है क्योंकि मैंने आइसक्रीम, खजूरों और दूसरी जो चीज़ें बनाई थी उसके साथ मैंने अफ्तार कर लिया था बच्चों के कहने पे। फिर मैंने जो है ना उन्होंने बोला हमने <laughs> बिरयानी खानी है, तो फिर मैंने जल्दी जल्दी उठ के बिरयानी बनाई। तो यहाँ पे ये देखें जी डिश आउट हो गई है। अब हम इसका टेस्ट करते हैं कि कैसी बनी है हमारी बिरयानी। तो चलें जी आ जाते हैं टेस्ट पे।
थोड़े से हम राइस लेते हैं, प्लेट में डालते हैं और आपको बताते हैं कि जी हमारी बिरयानी कैसी बनी है। माशाल्लाह से बहुत मज़े की बनी थी, बच्चों ने जी भर के खाई थी। इस इस तरीके से अगर आप बिरयानी बनाएंगे तो बहुत मज़े की बनेगी। और ये कि जो दूसरी चीज़ें हज़म हो जाएंगी तो फिर हमारे <laughs> पेट में इतनी स्पेस तो रहेगी कि हम ना रोज़े के बाद अच्छे तरीके से जी भर के खाना भी खा सकते हैं। एकदम से सारी डिशेज़ हो ना तो वो दिल नहीं करता, एक तो थके होते हैं और फिर ये होता है कि दूसरा ये कि फिर इज़ी हो जाता है। तो यहाँ पे जी माशाल्लाह बिरयानी हमारी माशाल्लाह बन गई है, ये देखें बहुत ही टेस्टी और बहुत ही मज़े की। तो आप भी बनाकर खाएं। वीडियो कैसी लगी कमेंट सेक्शन में अपनी प्रेजेंस का ज़रूर इजहार कीजिएगा। आप किस किस सिटी से मेरी इस वीडियो को वॉच कर रहे हैं कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। तो जी चेक मैंने थोड़ी सी कर ली थी पहले ही, अब डिश आउट करने के बाद भी आपसे शेयर कर देते हैं। बहुत टेस्टी बनी थी, ऑनेस्टली स्पीकिंग। आप इस तरीके से बनाकर खाएं, बहुत मज़े की बनेगी। वीडियो अच्छी लगी है तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें एंड कमेंट्स करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। फ़ी अमान अल्लाह।